बारत के प्रमुख राष्ट्री उद्यानों पर चल रही देयायर्स के इस सीरीज में आप सभी का स्वागत है आज के इस अंक में हम दक्षण भारत में इस्थित महावीर हरिना वनिस्थली राष्ट्री उद्यान पापी कुंडा राष्ट्री उद्यान श्री विंकटेश्वर राष्ट्री उद्यान तथा राजीव गांधी राश्ट्री उद्यानों पर चर्चा करेंगे आईए शुरू करते हैं हमारे इस एपिसोड के पहले राश्ट्री उद्यान से जिसका नाम है महावीर हरिना वनिस्थली राश्ट्री उद्यान महावीर हरिना वनस्थली राश्ट्री उद्यान तेलंगाना राज्य के हैदराबाद के वनस्थली पुरम में इस्तित है इस उद्यान का नाम जैन धर्मगुरू भगवान महावीर के नाम पर रखा गया है चुकि यहाँ चीतल वा ब्लाक बक हिरन मुख्य रूप से पाए जाते हैं इसलिए यह राश्ट्री उद्यान एक डीर पार्क के रूप में भी प्रसिद्ध है इसके अलावा यहाँ मौनिटर लिजर्ड वा सांपो की विविन प्रबजातियां भी पाए जाती है राश्ट्री उद्यानों की इस कड़ी में अगला नाम आता है पापी कुंडा राश्ट्री उद्यान का पापी कुंडा राश्ट्री उद्यान आंधर प्रदेश राज्य के पश्चिम गोदावरी जिले में पूर्वी घाट के क्षित्रों में इस्थित है यहां पायजाने वाले दुरिलव बन्य जीवों में हिरन व बाग के अलावा हाईना, मगर तथा इंडियन गोल्डेन गेको आदी शामिल है गौरतलब है कि यही इंडियन गोल्डेन गेको केवल पूर्वी घाट के क्षित्रों में पायजाता है इसके अलावा यहां एक ड्वार्फ गोट भी पाई जाती है जिसे यहां के क्षेत्री भाषा में कंचु मेखा कहा जाता है उद्यानों के इसी क्रम में अगला नाम आता है श्री वेंकटेश्वर राश्ट्री उद्यान का भारत की आंद्रप्रदीश राज्जी के चितूर जिले में इस्थित श्री वेंकटेश्वर राश्ट्री उद्यान तिरू माला तथा सेशा चलम पहाड़ियों के क्षित्रों में फैला हुआ है यहां पाय जाने वाले मुख्य जीव जन्तू में बोनिट मकाक, गोल्डेन गेकू, पाइड किंग फिशर वा हिरन आदी शामिल हैं जिसमें बोनिट मकाक, जो कि केवल प्रायदूपी भारत में ही पाया जाता है, को IUCN की Red Data लिस्ट में असुरक्षित यानी Vulnerable की श्रीणी में रखा गया है अगर यहां मिलने वाली बनस्पतियों की बात करें, तो यहां मुख्य रूप से Red Sandals के पेड़ पाये जाते हैं, जो कि मूल रूप से दक्षिल भारत के पूर्वी घाट में ही पाये जाते हैं गौर तलब है कि Red Sandals का IUCN status संकट गरस्त यानी Endangered का है बढ़ते हैं हमारे आज के एपिसोड के आखरी उद्यान की ओर जिसका नाम है राजीव गांधी रामेश्वरम राश्ट्री उद्यान राजीव गांधी राष्टी उद्यान जिसे रामेश्वरम राष्टी उद्यान के नाम से भी जाना जाता है आंधर प्रदेश राज्य के कडप्पा जिले में इस्थित है पेनना नदी इस उद्यान से संबंधित एक प्रमुख नदी है इसके अलावा यहां कीटों और सापों की कई दुरलप प्रजातियां भी पाई जाती है